दोस्तों इस वाले वीडियो में मैं बात करूंगा Realme C1 के New Software Update के बारे में बहुत सारे लोगों के कमेंट आयते कि Realme C1 को New Software Update क्यों नहीं मिल रहा है जैसे कि Realme C2 Device को मिल रहे हैं ना दोस्तों आपका Realme C1 को हो गया पूरा 2 साल कमप्लिट, Realme C2 को भी 2 साल कमप्लिट हो गया है, बलकि ये वाली समस्या, Realme C1 के साथ ही क्यों है, Realme C2 को क्यों अपडेट मिल रहे हैं, जब तक इस्टेवल नहीं होगा तब तक उसको अपडेट्स मिलती रहेंगे इस वज़ासे रियल्मी C2 डिवाइस को अभी तक अपडेट्स मिल रहे हैं दो साल कंप्लीट होने के बाद भी सो रियल्मी C1 को जो अपडेट था वो एंडर 9 पर बर्क कर रहा था इस वज़ासे रियल्मी C1 को अब कोई भी अपडेट्स नहीं मिल रहे हैं और नहीं आगे मिलेंगी बट हम अपने रियल्मी C1 डिवाइस को एंडर 10 और रियल्मी यूई जैसा कैसे बना सकती हैं सारे थीम है बुलकुल हूँ वहू उनकी तरह ही चलते हैं और मेरे टेलिग्राम ग्रूप पर मुझे जॉइन कर लेना यदि इन लिंक से कोई प्रॉबलम आती है तो या मैं लिंक के अपनी डिस्क्रिप्शन ना दे पाऊं थीम्स के क्योंकि कॉपी राइट का इसी हो सकता है इ उन्हें एक्स्ट्रेक्ट करना है आपका थीम निकल के आजाए का जश्ट किलिक करना है और थीम को एप्लाई कर देना है और एक एप्लिकेशन आपको बताई होगा क्रॉम ब्राजर से डाउनलोड कर लेना या मैं अपना एक वीडियो का लिंक दूंगा अपने बीडियो को देख लेना जिसका नाम है आई मोड आई मोड एक एप्लिकेशन है जिसके थ्रू हम कोई भी थीम को पर्मानेंट अप्लाई कर सकते हैं जो ट्रैल का हमारे में जो ओप्सन आता है कोई भी थीम अप्लाई करने के वाद रिएलमी के डिवाइस में वो ब्लकुल भी नहीं आने वाला है कोई भी पेड थीम हम फ्री में अप्लाई कर सकते हैं आई मोड के थ्रूस वीडियो भी देख लेना तो यही इंपोमेशन आप दोगों के साथ सेर करने थी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर देना चैनल पर पहली बार वीडियोज में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर